sharara बनाने के लिए मैंने ढाई मीटर कपड़ा लिया है और ये sharara मैं बारह तेरह साल की लड़की के लिए बना रही हूँ। इस कपड़े को मैंने ऐसे एक बार फोल्ड कर लिया है और फोल्ड करने के बाद में ये 21 इंच है इसकी लंबाई। हम इसको 21 इंच ही कट कर देंगे यहाँ से वहाँ तक। इस डबल कपड़े को मैंने एक और बार ऐसे फोल्ड कर लिया है। अब हमारे पास में चार लेयर हैं। sharara मैं 35 इंच का बनाऊंगी। इसमें से 18 इंच का ऊपर का पार्ट तैयार होगा जो घुटनों तक आएगा और 17 इंच की इसमें फ्रिल लगेगी जो घुटनों से नीचे आएगी। सबसे पहले हम ऊपर की साइड में ढाई इंच पर निशान लगाएंगे, जो इलास्टिक डालने के लिए हमारी बेल्ट बनेगी। इन निशानों को ऐसे सीधा कर देंगे। अब यहाँ से ये कपड़ा हमारा साढ़े अठारह इंच का हो जाएगा। इसमें से आधा इंच नीचे की सिलाई में चला जाएगा और ये तैयार हमारा ऊपर का पार्ट अठारह इंच का हो जाएगा। यहाँ पे हम हिप का चौथाई भाग लेंगे। हिप है चौंतीस इंच, उसका चौथाई भाग हुआ साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ इंच पे हम निशान लगा देंगे और इसमें हम ढाई इंच की लूजिंग जोड़ देंगे, तो हम ग्यारह इंच पे निशान लगा देंगे। यहाँ से हम नीचे की साइड में आसन के लिए निशान लगाएंगे। तैयार आसन हम साढ़े ग्यारह इंच का रखेंगे और आधा इंच सिलाई के लिए लेंगे, तो बारह इंच पे हम निशान लगा देंगे और इस निशान को ऐसे सीधा कर देंगे। अब यहाँ से ढाई इंच इधर की साइड में हम बढ़ा देंगे। यहाँ से हम इसकी गोलाई देंगे और इस निशान को ऊपर की साइड भी ऐसे सीधा कर देंगे। यहाँ पे हम घुटने की गोलाई का आधा भाग लेंगे। घुटना है अठारह इंच, उसका आधा हुआ नौ इंच। नौ इंच पे निशान लगा लेंगे और एक इंच सिलाई के लिए लेंगे, दस इंच पे निशान लगा देंगे। अब इस निशान को यहाँ पे मिला देंगे। अब यहीं से इसकी cutting कर देंगे। मैंने इसकी cutting कर दी है। अब मैं इसको ऐसे खोल लूँगी। और यहाँ से ऊपर की साइड से और cutting कर दूंगी।
अब हम घेरा की cutting करेंगे। इस कपड़े को मैंने ऐसे फोल्ड कर लिया है। ये कपड़े की चौड़ाई है और ये कपड़े की लंबाई है। ऐसे फोल्ड करने के बाद में इस कपड़े की लंबाई है 21 इंच। इसमें से घेरा की तैयार लंबाई चाहिए मुझे 17 इंच, आधा इंच ऊपर की सिलाई के लिए लेंगे और एक इंच नीचे फोल्डिंग के लिए लेंगे। तो साढ़े अठारह इंच पे हम निशान लगा लेंगे और बाकी कपड़े को हम नीचे से कट कर देंगे और ऊपर की साइड से इस जॉइंट को हम cutting करके दो पीस कर लेंगे इस कपड़े के। मैंने इसको नीचे की साइड से कट कर दिया है और ऊपर से इस जॉइंट को मैंने खोल दिया है। अब ये हमारे पास दो पीस हैं दोनों पैरों के लिए। अब इसको हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे बीच में, यहाँ पे बीच में कट लगा देंगे। अब हम ऊपर वाले पार्ट के भी बीच में कट लगा देंगे इस जगह पे। अब हम सिलाई शुरू करते हैं। मैंने इन दोनों पार्टों को ऐसे खोल के रख लिया है और सबसे पहले हम आसन जोड़ेंगे। ऐसे सिलाई लगा के हम इस साइड का आसन जोड़ देंगे और इधर की साइड भी ऐसे सिलाई लगा के इधर का आसन जोड़ देंगे। ये मैंने सिलाई लगा के दोनों साइड के आसन जोड़ दिए हैं। अब हम इसमें घेरा को जोड़ेंगे। इस ऊपर वाले पार्ट को हमने ऐसे रख लिया है, ये हमारी उल्टी साइड है। इसे एक पर्दे को हम ऐसे कर लेंगे, इसके ऊपर इस कपड़े को ऐसे रख लेंगे और ये जो हमने कट लगाया था ये हमारा कट से मिलना चाहिए। आधे कपड़े की चुन्नट हम इस साइड डालेंगे, आधे कपड़े की चुन्नट इस साइड में डालेंगे। इसको हम ऐसे रख के, ये सीधी साइड है हमारी, इसको ऐसे रख के इसमें चुन्नट डालते जाएंगे। हमें चुन्नट छोटी छोटी डालनी है। ये मैंने चुन्नट डाल दी है। अब हम इसके अंदर वाले इस कपड़े को ऐसे अंदर की साइड में ऊपर की साइड में करके इसके ऊपर लेस लगा देंगे।
ऐसे लेस लगा देंगे और ऐसे ही हम दूसरे पैर की चुन्नट भी डाल लेंगे और उसके ऊपर भी लेस लगा देंगे। मैंने दोनों पैरों के घेरा को जोड़ दिया है और दोनों पे लेस भी लगा दी है। अब हम नीचे से ऐसे डबल फोल्ड करके उल्टी साइड में सिलाई लगा देंगे दोनों पैर के घेरा पर। ये मैंने नीचे की साइड में डबल फोल्ड करके सिलाई लगा दी है और इसके ऊपर लेस भी लगा दी है और इस पैर के घेरे पर भी लेस लगा दी है मैंने। अब इसको हम उल्टा करके और ऐसे सिलाई लगा देंगे। मैंने इसको उल्टा करके ऐसे सिलाई लगा दी है। अब हम इसको ऊपर की साइड से ऐसे आधा इंच फोल्ड करेंगे पहले, फिर दो इंच और फोल्ड करेंगे और इलास्टिक डालने के लिए तैयार कर लेंगे। ये मैंने इलास्टिक डालने के लिए जगह छोड़ दी है। इलास्टिक डालने के बाद में मैं यहाँ पे सिलाई लगा दूँगी और इलास्टिक हमें कमर के नाप से तीन या चार इंच कम डालनी है। ये मैंने इलास्टिक डाल दी है। अब हम इलास्टिक के सेंटर में ऐसे सिलाई लगा देंगे। ये मैंने इलास्टिक के सेंटर में सिलाई लगा दी है और sharara बन के तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।